नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूँ आपके साथ अंकित शर्मा। तो इंसो जिला अध्यक्ष और जननायक जनता पार्टी के युवा नेता रवि शर्मा ने प्रेस को जारी बयान में कहा कि हरियाणा की बीजेपी सरकार छात्र विरोधी है। रवि शर्मा ने कहा कि हरियाणा इंसो के प्रदेश उपाध्यक्ष को जिस तरह रात को दो बजे 10 से 12 पुलिसकर्मी घर से उठाकर ले गए, उसे देखकर ऐसा लगता है मानो अघोषित आपातकाल जैसे हालात हों। जी हाँ, उन्होंने कहा कि छात्र का कसूर सिर्फ इतना था कि उसने एक कटिंग को अपलोड किया था, लेकिन पुलिस उसे ऐसे बर्बर तरीके से उठाकर ले गई मानो वो हिस्ट्री शीटर हो। रवि शर्मा ने कहा कि बीजेपी सरकार छात्रों की आवाज को दबाने का काम कर रही है। इससे पहले छात्र संघ चुनाव प्रत्यक्ष रूप से न कराकर इसने छात्र हितों में खिलवाड़ किया था। रवि शर्मा ने कहा कि सरकार इंसो की युवा इकाई से डर गई है, क्योंकि उसे पता है कि यह इकाई इतनी मजबूत है जो आने वाले चुनाव में उसे नुकसान पहुँचा सकती है। उन्होंने कहा कि एक तरफ तो बीजेपी सरकार का विधायक महापौर के चुनाव में खुले मंच से कहता है कि उसे असलाह पैसे सब दूँगा, सिर्फ चुनाव जीतना है, उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती। इसी तरह राजकुमार सैनी का जाति विशेष के खिलाफ खुलकर बोलता है, उसके खिलाफ भी कोई कार्रवाई नहीं होती। लेकिन एक इंसो का पढ़ने वाला छात्र अखबार की कटिंग को सोशल मीडिया पर अपलोड करता है तो तुरंत उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है। यह हिटलर शाही नहीं है तो क्या है? रवि शर्मा ने कहा कि हरियाणा का छात्र बीजेपी के इस कृत्य से आहत है और जल्दी ही छात्रों की ऐसी आंधी चलेगी जो चुनाव में इसे ताश के पत्तों की तरह बिखेर देगी।
ये सरकार ये जो गिरफ्तारी हुई है, राजनीति से प्रेरित है और बिल्कुल असंवैधानिक है, क्योंकि ये जो गिरफ्तारी हुई है वो एक छात्र है। छात्रों को लेके सरकार बिल्कुल छात्रों के अगेंस्ट चल रही है भाजपा सरकार, और ये इंसो संगठन से और जेजेपी से बिल्कुल घबराई बैठी है। इंसो के स्टूडेंट्स को इनने टारगेट कर रखा है, किसी भी तरह इंसो के स्टूडेंट्स को टारगेट करो और उनको पकड़ो, क्योंकि जिस चीज के लिए जो संजीव जाखड़ को पकड़ा गया है वो एक अखबार की कटिंग है। उस लड़के ने अखबार की कटिंग को फेसबुक पे डाला, तो इससे इसका मतलब ये नहीं है कि रात को पुलिस वाले दो बजे उसके घर पहुँच के उसे गिरफ्तार कर लें। यह तो एकदम बिल्कुल उनने अघोषित आपातकाल इमरजेंसी लगा दी हो इनने, अघोषित इमरजेंसी हो। और संजीव जाखड़ ने जो पोस्ट डाली है, अगर उस वो गलत थी तो पहले उनकी तहकीकात करनी चाहिए थी, ऐसे रात को दो बजे उठा के ले जा रहे हैं। और सरकार को ये देखना चाहिए, उनके खुद के मंत्री हैं मनीष ग्रोवर, जिनने अभी मेयर के चुनाव में रिसेंटली में उनकी वीडियो भी वायरल हो रही है पंजाब केसरी की, जिनने मेयर के चुनाव में बोला है कैंडिडेट्स को कि तुम्हें गनमैन, पैसा, असला, बंदूक जो चाहिए वो मैं दूँगा, किसी भी तरह चुनाव जीतो आप। राजकुमार सैनी जी हैं जो एक जाति विशेष को लेके उल्टी उल्टी टिप्पणियाँ देते हैं, इन्हीं के ही सांसद हैं वो, लेकिन आज तक उन पर भी कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। खाली छात्रों को लेके ही क्यों कार्रवाई हो रही है? और वो भी जेजेपी से तो ये ऐसा बौखलाए पड़े हैं इंसो और जेजेपी से कि इनके खिलाफ अब झूठे मुकदमे लगाने चालू कर रहे हैं।
तो अब ये पार्टी या आपकी इंसो पूरी संजीव जाखड़ के साथ खड़ी है?
पूरी पार्टी संजीव जाखड़ के साथ है, इंसो संगठन, जेजेपी पार्टी दोनों संजीव जाखड़ के साथ है।
खबरों में इतना ही, बने रहिए मेरे साथ। नमस्कार।